Everyone, welcome back to our class. आज की क्लास का हमारा टॉपिक है उत्तराखंड में स्थित दर्रे। लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि दर्रे वाला या पासेस वाला जो जो टॉपिक है उसको हम केवल शॉर्ट ट्रिक से ही करेंगे, उसके अलावा हमें कुछ नहीं करना है। और इसके अलावा आपने आज आबकारी वाला पेपर देखा होगा, आपको खुद ही लग गया होगा कि कॉन्फिडेंस खुद ही आया होगा कि उत्तराखंड के आप कितने क्वेश्चन कर ले रहे हो, या फिर जो जो आपकी चीज़ें हो गई है, जितना Polity का हुआ है या history का हुआ है, उतने आप कितने क्वेश्चन उसमें से कर ले रहे हो। बाकी मैंने अभी रिसेंटली आपको कुंड बताए थे, तो कुंड से क्वेश्चन आया था और बहुत सारे क्वेश्चन थे जो एज it is आए हुए हैं। बाकी आज की वीडियो में भी आपको मैं बताऊंगी, ये notes मैंने अपने एआरओ के टाइम के तैयार किए हुए हैं और पता चलेगा आपको कि इसमें से कितने क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। अब देखिए, सबसे पहला है कि उत्तराखंड के जो दर्रे हैं, उत्तरकाशी और तिब्बत के बीच दर्रे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक लाइन बोलनी है कि नेलंग ने मूली का साग थाली में उत्तरकाशी और तिब्बत में खाया, या फिर आप ये भी बोल सकते हो नेलंग उठ तब मूली का साग थाली में खा, एक ही चीज़ है। ठीक है, नेलंग से हो गया आपका नेलंगला, उठ ऊ से हो गया उत्तरकाशी, ता से हो गया तिब्बत, मूली से हो गया आपका मुलिंगला, साग से हो गया सांग चोकला और थाली से आपका हो गया थांगला। तो ये आपके सारे दर्रे हो चुके हैं। दूसरा है आपका चमोली तिब्बत के बीच दर्रे। इसके लिए आपको क्या लाइन याद करनी है, क्या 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 बबड़ाते रहना है कि किंग के बलवान साले की नीति में कोई मुंडा चोर नहीं, किंग के बलवान साले की नीति में कोई मुंडा चोर नहीं। किंग से हो गया किंगरी बिंगरी, बलवान से बालचा धुरा, साले से सलसला, नीति से नीति, में से हो गया माणा, कोई से कोई, मुंडा से म्यूडार और चोर से चोर होती। तो ये आपके सारे जो दर्रे हैं वो आपके कवर हो गए। उसके बाद होता है पिथौरागढ़ और तिब्बत के बीच दर्रे। अब इसको बताने से पहले मैं एक और बात बता दूं कि जिस जिनको दर्रा नहीं पता है तो ये क्या होता है, दो देशों, दो राज्यों या दो जिलों के बीच या फिर किसी भी सीमा पर एक जो संकरा रास्ता बना होता है, इसको हम बोलते हैं दर्रा या पास। ये आपको ध्यान रखना है कि अब पता चलेगा आपको कि दर्रा क्या होता है। पहाड़ों के बीच जो संकरा रास्ता बना होता है वो होता है आपका पास। अब देखिए, अब है पिथौरागढ़ और तिब्बत के बीच दर्रे। तो इसके लिए आपको लाइन बोलनी है, तेरे पितरों की जयंती पर नवीन लेख लिखूंगा, तेरे पितरों की जयंती पर नवीन लेख लिखूंगा। तेरे से हो गया आपका तिब्बत, पितरों से पिथौरागढ़, जयंती से ऊटा जयंती, नवीन से नवीधुरा, लेख से लिपुलेख, लिखूंगा से आपका हो जाएगा लंपिया धुरा और लेवी धुरा, दोनों आपके हो चुके हैं। ये लंपिया धुरा और लेवी धुरा ये आपका लिखूंगा में आ जाएंगे। अब है आपका उत्तरकाशी और हिमाचल के बीच दर्रा। तो ये केवल एक दर्रा है, श्रृंगकंठ। ये आपको ऐसे ही रिमेंबर याद रखना है।
श्रृंगकंठ को बिना किसी ट्रिक के। जब आपको दस वैसे याद हो गए तो एक तो आप ऐसे याद कर ही लोगे। फिर आपका उत्तरकाशी और चमोली के बीच दर्रे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक वर्ड बोलना है उचकालिंदी, बार बार बोलना है उचकालिंदी। ऊ से आपका हो गया उत्तरकाशी, चा से चमोली और कालिंदी तो इनके बीच का दर्रा है। तो अब उत्तरकाशी और चमोली का कैसे करेंगे, उचकालिंदी उचकालिंदी। फिर है आपका चमोली और पिथौरागढ़ के बीच जो दर्रे हैं वो कौन कौन से हैं, तो आपको लाइन बोलनी है पंचलात धरी तो मार्च में उसकी टोपी बार बार गिरी। लात का मतलब आपको पता ही है कि क्या होता है। पंच, पाँच, पास से हो गया आपका पिथौरागढ़ और चा से हो गया आपका चमोली। लात से, लात से हो गया आपका लातू धुरा, मार्च से मार्चियोक, टोपी से टोपी धुरा, बार से आपका बारह होती। तो ये आपका चमोली और पिथौरागढ़ के बीच जो दर्रे हैं उनके बारे में हो गया है। फिर आपका चमोली बागेश्वर में स्थित जो दर्रा है उनके बीच में स्थित क्या है, तो इसके लिए आपको बोलना है, आपको मैंने एक चीज़ आपको ध्यान हो रही होगी कि लास्ट क्लास में मैंने सुंदर ढूंगा कहीं पे यूज़ किया है। अब देखते हैं कि कितनों को याद हो, खुद ही समझ जाएगा कि मुझे याद है कि नहीं है कि ये सुंदर ढूंगा कहाँ आया था। तो इसके लिए आपको फॉर्मूला बनाना है चबा सुंदर ढूंगा। ढूंगा यहाँ पे पत्थर के लिए बोलते हैं, गढ़वाली में ढूंगा पत्थर पत्थर के लिए बोला जाता है। तो चा से आपका चमोली हो गया है, बा से बागेश्वर और सुंदर ढूंगा से तो सुंदर ढूंगा ही होगा। फिर आपका बागेश्वर पिथौरागढ़ में स्थित दर्रे, तो ये हमारे, ये हमारा जो दर्रा है वो है ट्रेल पास, ट्रेल पास। लेकिन आप इसको ट्रेल पास कभी बोलोगे नहीं, आप इसको बोलोगे ट्रेल बाप। अब ट्रेल बाप का मतलब क्या है, ट्रेल बाप से ट्रेल तो हो गया आपका ट्रेल पास, बा से हो गया आपका बागेश्वर और पा से हो गया आपका पिथौरागढ़। तो आपको क्या बोलना है, ट्रेल बाप बोलना है हमेशा। अब है हमारे पास चंपावत और पिथौरागढ़ के बीच दर्रे, तो चंपावत और पिथौरागढ़ के बीच जो दर्रा है उसको याद करना हमें चप्पल से। तो आप क्या करिए, अपने दो चप्पलों का नाम रख दीजिए, एक का नाम चंपावत और एक का नाम है आपका पिथौरागढ़। तो चप्पल से देखिए, चा से चंपावत, पा से पिथौरागढ़ और ला से आपका हो गया लासपा धुर्रा। जब भी चप्पलों को देखेंगे तो आपका एक क्वेश्चन बन जाएगा उसमें कि इनके बीच में एक दर्रा आता है जो कि होता है आपका लासपा धुर्रा। ये ट्रिक्स बहुत काम करती हैं। मेरा बहुत पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैंने आलू के ऊपर शिमला लिखा हुआ था ए आर ओ में, और क्वेश्चन आया था कि आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ है, और जिसका आंसर मुझे इसी वजह से पता था कि आलू के ऊपर हमने शिमला लिखा हुआ था। तो ऐसी करिए करिए आप लोग भी किया करें, जहाँ पे आपको लगे कि इस चीज़ को किसी को नाम दीजिए, मूंगफली का नाम कुछ दे दीजिए, इस तरीके से आपको करना है। अब आपको अपने चप्पलों के नाम क्या कर देने हैं, चंपावत और पिथौरागढ़ कर देना है। फिर आपका पिथौरागढ़ में स्थित दर्रा, तो पिथौरागढ़ की जो, जो पिथौरागढ़ में स्थित दर्रा है वो है आपका सिनला दर्रा। तो आपको इसको कैसे याद करना है, और ये जो सिनला दर्रा है ये आपका व्यास घाटी में स्थित है। तो आपको इसको करना है P Beas the Sinla, P Beas the Sinla, बस ये लाइन बोलनी है। पी से आपका पिथौरागढ़, व्यास से आपका व्यास घाटी और सिनला से आपका सिनला दर्रा हो गया है। तो इस तरीके से आपने देखा कि हमारे सारे जो दर्रे वाला चैप्टर था या पासेस वाला जो टॉपिक था वो बिल्कुल कवर हो चुका है। इसके अलावा कुछ नहीं आता आपको, बस इतना ही है कि कौन सा दर्रा कहाँ है, यही पूछा जाता है। अब हम अपना आगे बढ़ते हैं। तो आगे हमारे पास वन्य जीव संरक्षण, इसमें हमारे पास तीन टाइप की चीज़ें हैं। एक तो राष्ट्रीय उद्यान है, दूसरा हमारे पास अभ्यारण्य और तीसरा हमारे पास वन संरक्षित। तो इनको कैसे याद करना है, पहले आप इनके नाम याद कर लीजिए और ये कितने कितने होते हैं। ऐसा अगर क्वेश्चन बनता है कि उत्तराखंड में राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं, राष्ट्रीय उद्यान मतलब आपका नेशनल पार्क, तो ये याद रखने आपको कितने होते हैं, छः। राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या छः है। अब उनके नाम क्या है, कार्बेट, गोविंद, नंदा देवी, फूलों की घाटी, राजाजी और गंगोत्री। तो आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि नंदा देवी निम्न में से क्या है, वन्य जीव विहार है या राष्ट्रीय उद्यान है या कि वन संरक्षित है। तो आप उसको कैसे याद रखेंगे, देखिए ये कोई आदमी है जिसका नाम है कार्बेट, इसने एक हाथ में पकड़ी है अपने गन और एक हाथ में इसने फूलों की माला पकड़ी हुई है और यहाँ पे एक राजा है, इसे राजा समझ लीजिए, और इस राजा का नाम है गोविंद। ठीक है, तो इससे आपकी चार चीज़ें तो हो गई, कार्बेट हो गया, कार्बेट ये हो गया, राजा है, राजा, इस राजा का नाम क्या है राजा, और इसका नाम क्या है गोविंद। तीन तो आपके क्लियर हो चुके हैं। चौथा, उसने फूलों की माला पकड़ी हुई है, फूलों की माला का मतलब हो गया फूलों की घाटी, और यहाँ पे उसने हाथ में गन पकड़ी है, गन से क्या हो गया, गा से आपका गंगोत्री हो गया और ना से आपका नंदा देवी। अब क्या करता है ये जो कार्बेट है इसको शूट करता है, इसको मारता है और इसको माला पहना लेता है। ये आपका शॉर्ट ट्रिक्स है, ऐसे फनी वे में आप अपनी कहानियाँ खुद बना सकते हैं। तो आपको फिर से देखना है कि कार्बेट और गोविंद और ये राजा तो है ही, इसने पकड़ी है बंदूक और इसने पकड़ी है फूलों की माला। बस दो दो चीज़ें आपको याद रखनी है। अब उसके बाद आता है आपका उत्तराखंड में वन्य जीव विहार या फिर अभ्यारण्य। ये होती हैं आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। तो अब इसके लिए आपको क्या पहली चीज़ तो याद रखनी कि ये कितने हैं, इनकी संख्या उत्तराखंड में है सात, ये आपको अच्छे से याद रखना है। छः तो आपके नेशनल पार्क हैं, ये आपके सात हो गए। अब इनको कैसे याद रखोगे, इनको याद रखोगे आप इस लाइन के थ्रू। तो ये लाइन है मन बसा आके गोविंद में, आपको खुद समझ में आ रहा होगा इस लाइन का कि मन बसा आके गोविंद में। तो माँ से आपका हो गया मसूरी, ना से हो गया नंदौर, बा से हो गया आपका बिनसर, सा से सोना नदी, आ से अस्कोट, का से केदारनाथ, के से और गोविंद से आपका हो गया गोविंद। तो ये आपके सात अभ्यारण्य हो गए हैं। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस और बनते हैं वो मैं अभी आपको बताऊंगी, बट आपको पहले उनके नाम पता होने चाहिए और उनकी संख्या पता होनी चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन बन जाता है अगर आपको आ जाए कि सोना नदी निम्न में से क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि क्या है। तो ये हमारा वन्य वन्य जीव विहार या अभयारण्य या सेंचुरीज। तो आपको ध्यान रखना है मन बसा आके गोविंद में। अब अगला है उत्तराखंड में संरक्षण आरक्षिति, जो रिजर्व एरिया होते हैं उनको बोलते हैं हम संरक्षण आरक्षिति। तो इनकी संख्या कितनी है? इनकी संख्या है चार। संरक्षण से आप याद कर सकते हो कि इसमें कितने आ रहे हैं, चार आ रहे हैं, या फिर आपको जब फॉर्मूला याद रहता है तो ये अपने आप ही समझ में आ जाता है। इसका फॉर्मूला है कि पुआल के आसन पर नैना नैना झूली। आसन भी आपको समझ में आ गया होगा कि आसन नदी मैंने पहले पढ़ाई है, किसकी सहायक नदी है और क्या है, ये सब चीज़ें आपको आपको चीज़ें जोड़ते हुए चलना। जहाँ पे अगर आपको आसन दिख रहा है तो आपको तुरंत अपना नदियों वाला चैप्टर दिमाग में ले आना है कि किसकी सहायक नदी है। अब देखिए, पुआल से हो गया आपका पवालगढ़, आसन से आसन ही हुआ, नैना से आपका नैना देवी हो गया और झूली से आपका हो गया झिलमिल। तो ये चार आपकी क्या हो गई हैं, संरक्षण आरक्षिति। अब इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। अब जो नेशनल पार्क्स हैं, मैंने अभी आपको बताया इनकी संख्या है छः। तो इनमें जो सबसे पहला है वो है कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान या कार्बेट नेशनल पार्क। इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी आपकी 1936 में, और जो उस टाइम का गवर्नर था उसका नाम था सर हैली। तो हैली के नाम पे इसका नाम बदल दिया गया था, हैली इसका नाम दिया गया था हैली राष्ट्रीय उद्यान। और ये केवल भारत का ही सबसे पुराना नहीं है, सबसे प्रथम नहीं है, बल्कि ये एशिया का भी सबसे प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। तो सबसे पुराना अगर राष्ट्रीय उद्यान पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए कि कार्बेट नेशनल पार्क। उसके बाद जब हमको स्वतंत्रता मिली उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया। और उन्नीस सौ सत्तावन में फिर इसका नाम, ये सन आपको याद रखने हैं, उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किया गया। किसके नाम पे किया गया? जिम कार्बेट एक व्यक्ति था जो कि पर्यावरण से बहुत प्यार करता था, उसके नाम पे इसका नाम रखा गया कार्बेट नेशनल पार्क। और ये फैला हुआ है पौड़ी और नैनीताल दो जिलों में, पौड़ी और नैनीताल दो जिलों में है। और जो इसका ज़्यादा परसेंटेज है, जो ज़्यादा फैला है वो है पौड़ी में। ज़्यादातर लगता है कि नैनीताल में होगा, लेकिन इसका ज़्यादा परसेंटेज पौड़ी में है, क्योंकि इसका जो प्रवेश द्वार भी है वो ढिकाला नामक स्थान पर है, जो कि ढिकाला कहाँ है आपका? नैनीताल में। तो ये आपको पता चल गया कि ढिकाला में इसके प्रवेश द्वार है और ढिकाला आपका नैनीताल में स्थित है। उसके बाद एक नवंबर 1973 को इसको भारत का पहला बाघ संरक्षित संरक्षित घोषित किया गया, एक नवंबर 1973 को। और जो सर्वाधिक पर्यटक आते हैं वो आपको पता होना चाहिए, वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में ही सबसे ज़्यादा आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आते हैं आपके राजा जी में, फर्स्ट है आपका कॉर्बेट में और उसके बाद है आपका राजा जी में।
उसके बाद है हमारा गोविंद राष्ट्रीय उद्यान। गोविंद गोविंद आपने देखा था कि वो राजा था, उसका नाम क्या रखा था हमने? गोविंद रखा था। तो गोविंद राष्ट्रीय उद्यान ये आपका फैला हुआ है उत्तरकाशी में और इसकी जो स्थापना हुई थी वो आपकी 1980 में हुई थी। देन आपके पास आता है नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान। तो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान हमारा चमोली में है एंड ये जो स्थापित हुआ था ये 1982 में हुआ था और इसका मुख्यालय जोशीमठ में है। इसका भी जोशीमठ में है और फूलों की घाटी का भी जोशीमठ में है, आप अभी मैं आगे बताऊंगी। और ये भी चमोली में है और दोनों नंदा देवी और फूलों की घाटी दोनों बने थे आपके 1982 में। और फूलों की घाटी जो स्थित है वो नर और गंधमादन दो पर्वत हैं उनके बीच में स्थित है। उसके अलावा वहाँ पे बहती है जो बहती है पुष्पावती नदी बहती है। तीन चीज़ें आपको ध्यान हो गई कि दो पर्वतों के नाम और बहने वाली नदी का नाम क्या है, पुष्पावती। और जो यूनेस्को ने इसे विश्व विरासत विश्व विरासत सूची में शामिल किया था चौदह जुलाई 2005 को। अब आपके पास ऑप्शन आएगा कि निम्न में से कौन किसको यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है, तो आपको अगर ऑप्शन दिए रहे हैं तो आपने कौन से टिक मारना है, फूलों की घाटी। देखिए मुख्यालय इसका भी जोशीमठ हो गया है। खोजने का जो श्रेय जाता है वो फ्रैंक स्माइथ को जाता है। द, और इसने जो बुक लिखी है उसके बाद ये जो लिखी थी इसकी बुक का नाम भी क्या है, द वैली ऑफ फ्लावर। अगर क्वेश्चन बने कि the valley of flower book किसने लिखी है तो वो लिखी है आपकी फ्रैंक स्माइथ ने। और इसी ने क्या करा, क्या करा था, फूलों की घाटी को खोजा था। अब एक क्वेश्चन है कि इस स्कंद पुराण में इसे नंदन कानन कहा गया है, जो कि आज के आबकारी के पेपर में आया हुआ है। तो स्कंद पुराण में नंद कानन किसको कहा गया है, नंदन कानन आप फूलों की घाटी को। उसके अलावा मेघदूत में जो कि कालिदास द्वारा रचित है इसे अलका कहा गया है। और जो अन्य नाम है फूलों की घाटी के वो है आपके गंधमादन, बैकुंठ, भ्यूडार, पुष्पावली। पुष्पावली तो पुष्पावती नदी के कारण है, पुष्परसा, फ्रैंक स्माइथ घाटी। फिर आता आपका पांचवा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। ये बना था आपका 1983 में, उन्नीस सौ तिरासी में, और ये फैला हुआ है देहरादून, हरिद्वार व पौड़ी के बीच और मुख्यालय इसका है देहरादून में। देन है आपका गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। तो गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान बना था आपका 1989 में और ये उत्तरकाशी जिले में है। अब अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे पुराना कौन सा है तो सबसे पुराना है जिम का, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ये भारत का ही नहीं, उत्तराखंड का ही नहीं, भारत का अपितु एशिया का भी सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। ये आपका भूगोल के, भारत के भूगोल की दृष्टि से भी इम्पॉर्टेंट है। उसके बाद है सबसे नया कौन सा है, तो सबसे नया है आपका गंगोत्री नेशनल पार्क। सबसे छोटा, सबसे छोटा है फूलों की घाटी और सबसे बड़ा है आपका गंगोत्री। अब गंगोत्री से देख लीजिए आप, दो, दो जगह तो गंगोत्री आ रहा है, तो आप ऐसे कोरिलेट करके इसे याद कर सकते हैं।
फिर है आपके यहाँ पे अभ्यारण्य या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, तो ये आपकी कितनी है, मैंने आपको बताई थी, ये थी आपकी सात। तो अब उन सातों में से कौन कौन सी चीज़ें जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो सारे यहाँ पे हैं। उसके अलावा अब सबसे पहला है गोविंद। तो गोविंद की जो गोविंद वन्य जीव विहार की स्थापना हुई थी यहाँ पे, ये हुई थी आपकी 1955 में और ये उत्तरकाशी जिले में स्थित है और सबसे पुराना है। तो आप ऐसे याद कर सकते हो कि भगवान कृष्ण सबसे पुराने, भगवान गोविंद सबसे पुराने हैं। तो सबसे पुराना वन्य जीव विहार कौन सा है? आपका गोविंद वन्य जीव विहार। फिर है आपका केदारनाथ। केदारनाथ वन्य जीव विहार ये बना था आपका 1972 में और ये है चमोली और उत्तरकाशी में और ये सबसे बड़ा है। अब जो शिव जी हैं वो सबसे बड़े मान लिए, सबसे पुराने तो आपने श्री कृष्ण भगवान माने और सबसे बड़ा किसको माना आपने? शिव भगवान को। और शिव भगवान का ही रूप है केदारनाथ में। और ये भी आपको पता याद आ जाना चाहिए कि केदारनाथ में किसकी पूजा होती है, शिव के किस भाग की पूजा होती है, उनकी पीठ की पूजा होती है। तो आप नई नई जो भी चीज़ें आ रही हैं आप उनको पुराने से याद करते हुए चलें। अब है अगला अशकोट वन्य जीव विहार। यह आपका 1986 में बना है और पिथौरागढ़ में ये स्थित है। और किसके लिए फेमस है ये? कस्तूरी मृग के लिए। यहाँ पे सबसे ज़्यादा कस्तूरी मृग पाए जाते हैं। कस्तूरी मृग के ही संरक्षण के लिए अस्कोट वन्य जीव विहार बनाया गया है। उसके बाद है आपका सोना नदी वन्य जीव विहार। ये बना है 1987 में और ये पौड़ी गढ़वाल में स्थित है। फिर आपका विंसर वन्य जीव विहार, ये आपका 1988 में बना है और अल्मोड़ा में है। विंसर महादेव मंदिर अलग है और विंसर वन्य जीव विहार अलग है। विंसर महादेव जो मंदिर है वो पौड़ी में स्थित है, लेकिन अगर वन्य जीव विहार की बात करें तो वो अल्मोड़ा में स्थित है। फिर आता आपका कि मसूरी वन्य जीव विहार, ये बना आपका 1993 में और ये देहरादून में स्थित है और मसूरी का जो है वो सबसे छोटा है। फिर आपका नंदौर वन्य जीव विहार, ये 2012 में बना है और नैनीताल में स्थित है। नैनीताल में नंदौर नदी के तट पर स्थित है और सबसे नया है। देन हमारे पास है संरक्षण आरक्षिति। अब संरक्षण आरक्षिति में मैंने बताया चार थे। पुआल के आसन पे नैना झूली, इससे याद रखना है आपको। आसन से हो गया आसन वेटलैंड संरक्षण आरक्षिति। तो ये आपका स्थित है, ये है आपका 2005 में बना था और देहरादून में स्थित है तथा सबसे छोटा है। जो आसन है बैठने का हमारा आसन है वो बहुत छोटा है, तो आपको याद रखना कि ये सबसे छोटा हो गया। फिर आपका झिलमिल झील आरक्षिति, ये 2005 में बना है और हरिद्वार में स्थित है। फिर है पवालगढ़, ये आपका 2012 में बना था और नैनीताल में स्थित है। फिर आपका आता है Naina Devi Himalaya bird conservation reserve. तो अब देखिए यहाँ पे ये बना है 2005 2015 में और सबसे बड़ा, यानी कि जो सबसे पहले वाला है वो छोटा भी है और सबसे पुराना भी है, और जो नैना देवी सबसे लास्ट वाला है ये सबसे बड़ा भी है और सबसे नया भी है। तो नैना आप किसी लड़की को मान लीजिए और वो सबसे बड़ी भी है क्लास में और नई सी भी दिखती है, सुंदर सी भी है।
या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि कोई क्लास में नैना नाम की लड़की है, उसकी बड़ी बड़ी आँखें हैं, तो बड़ी से आप याद कर लेना, बड़ी बड़ी आँखों का मतलब ही होता है कि बड़े बड़े नैन हैं। तो ये हो गया कि सबसे बड़ी नैना हो जाएगी आपकी। तो आज आपने सारे शॉर्ट ट्रिक से वन्य जीव जो चैप्टर था वो आपका हो चुका है। उसके अलावा आपने पढ़े आज दर्रे, उसके अलावा हमने जो पेपर था उसके कुछ क्वेश्चन मैं आपको साथ साथ बताती रही, तो आप खुद ही देख लीजिए कि लास्ट की तीन या चार क्लास से कम से कम दस क्वेश्चन फंसे हुए हैं। तो आपको अब खुद कॉन्फिडेंस आने लगेगा कि जो आप तैयारी कर रहे हो उसमें कोई कमी नहीं है, बस आप अपने अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, ज़्यादा इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो फिर अब हम फिर मिलेंगे अपनी नई क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए। Good luck students, bye bye.